हाई फ्रेंट्स मैं प्रतिक प्रोहित एक बार फिट से स्वागत करता हूँ आप सभी का डिजिटल तेहरी के यूट्यूब चैनल को फ्रेंट्स हमारी मनोहर पांडे बुक सीरीज में अब तक हमने भारतिय राजव्यवस्था इंडियन पॉलिटी के चैप्टर नमबर टैन न्याय पाली का यानि के जूडी शरी के पहले 60 कोश्चन को सॉल किया इस वीडियो में हम लोग next 30 कोश्चन यानि के कोश्चन नमबर 61 से 90 को सॉल करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं और चलता है आज के फ़र्ष्ट कोश्चन कियो है तो फ़र्ष्ट कोश्चन है निमलिखित में से कौन सा एक निर्ने उच्तर न्याय पालिका में नियुक्ति और इस्थानांतरन को लेकर भारत के मुख्य न्याय मूर्ति और नियाय दिसों के अधिसासी मंडल की प्रदानता के साथ जुड़ा था कौन सा ऐसा केस है कौन सा ऐसा मामला है जिसका संबंद उच्तर नियाय पालिका में नियुक्ति और इस्थानांतरन को लेकर भारत के मुख्य न्याय दिसों के अधिसासी मंडल की प्रदानता से जुड सब्सक्राइब करने की सुप्रीम कोड के उसमें से दो न्याय दिशों को भारत सरकार ने नियुक्ति नहीं दी, एपोइंट नहीं किया, तो फिर ये केस दाखिल किया गया, कि क्यों ना एपोइंट किया गया, इसके पीछे का कारण, भारत के मुख्य नियादिश और भारत के जो विदी मंत्री जो लौ मिनिस्टर है, उनके बीच क्या कम्यूनिकेशन हुआ है, वो मना कर दिया, सरकार ने, इसी लिए ये केस किया गया, और अल्टिमेटली, एस पी गुपता जी जो है, वो इस केस को जीत गए, तो आप्शन भी इसका बिलकुल सही आंस्वर है, भारत में न्याइक सक्रियता संबंदित है, न्याइक सक्रियता का इंग्लिस मतलब होता है, Judicial Activism, तो न्याइक सक्रियता मिंज, Judicial Activism का Relation कि स्थे ये पुझा गया है, पहला अप्शन से है, प्रतिबद न्याइपालिका से, जनहित याचिका से, न्याइक पुनरवा लोकन से, या फिर न्याइक स्वतANTर्ता से, तो जो न्याइक सक्रियता है, उसका संबंद है, जनह IELC, Public Interest Litigation, न्याइक शक्रिता का मतलब क्या होता है, जब न्याइपालिका, खुद से ही, जो है, लोगों की, देश की, समाज की भलाई के लिए, सरकार के किसी कानून, या फिर कारेपालिका के किसी आदेश को, चैक करें, उसकी जाच करें, कि वो समविधान के दाएरे में है या नहीं है, तो option B, जन ही तियाची का इसका बिलकुल सही answer, next देखें, भारतिय समविधान में न्याइक पुनर्वा लोकन का आधार है, जो न्याइक पुनर्वा लोकन है, जिसे कहा जाता है, judicial review, उसका आधार क्या है, ये पुछा गया है, options देखें, वैदिक प्रक्रिया विदी द्वारा इस्थापित प्रक्रिया, विदी का सासन, या फिर त्रिश्टांत और अभी समय, सबसे पहले समझना होगा न्याइक पुनर्वा लोकन होता क्या, judicial review क्या होता है, तो ये हमारे न्याइपालिका की वह सकती है, जिसके तहत वो भारत के, या किसी भी राज् सम्विधान का उलंगन कर रहे हों, तो उन आदेशों को ऐसे कानूनों को निरस्त, यानि के नल एन वॉइड भी डिकलेर करने की सकती है, न्याइपालिका के पास, तो ये जो सकती है, इसी को न्याइक पुनर्वा लोकन है, judicial review का आ जाता है, इसका आधार क्या, इसका base क्या पुछा गया है, तो सही आंसर होगा, option C, विदी का साशन, विदी का साशन का मतलब होता है, rule of law, देश में सबसे उपर क्या है, law है, और ये law कहां पर mentioned है, constitution में सम्विधान, next देखें, बारतिय सम्विधान का संरक्षक किसे कहा गया है, protector of Indian constitution, देश में जो कुछ भी होगा, वो सम्विधान के तहत होगा, constitution की limits के अंडर होगा, ये इसको कौन निश्चित करता है, question है, संसद, राष्ट्रपती, सर्वोच नियाले, या फिर none of the above, तो सम्विधान का संरक्षक सर्वोच नियाले को कहा गया है, supreme court को कहा गया, next देखें, निमली खितमे से कौन, भारत क सम्विधान का अभी रक्षक है, अभी रक्षक का मतलब है, custodian, एक तरीके से, पिछले question के जैसा, ये बस word अलगे, वहाँ पर संरक्षक कहा गया था, यहाँ पर अभी रक्षक कहा गया है, options, भारत के राष्ट्रपती, प्रदान मंतरी, लोकसभा सची वाले, या फिर भार का उच्तमनियाल है, सुप्रिम कोर्ट को ये सक्तियां दी गई है, सुप्रिम कोर्ट की जिम्यदारी टै की गई है, कि वह भारत के सम्विधान को बचाय रखे, constitution का संरक्षक, constitution का protector, और उसका अभी रक्षक, custodian भी बना रहे, इसका अर्थ ये है, कि देश में, जो कुछ कोई भी कानून बन रहा है, कोई भी देश में, नया आदेस जारी हो रहा है, वो सम्विधान के तहत हो, इसे कोई निश्चित करता है, भारत का सुप्रिम. नेक्स देखें, बारतिय सम्विधान का अभी भावकत्य नहीं थे, सम्विधान का अभी भावकत्य किसके तहते, यानि कि सम्विधान को लेकिए अगर कोई तरीके का confusion हो, तो वो ultimately कौन clear करेगा, राश्ट्रपती में, लोगसबा में, सर्वोच न्याले में या फिर मंत्री मं जिसका सही आशर होगा, option C, सर्वोच न्याले में, तो आप देख सकते हैं, सम्विधान को बचाय रखने में, सम्विधान के रक्षा करने में, कितनी ज़्यादा सक्तियां जो है, वो किसे दी गई है, सर्वोच न्याले को, यानि कि सुपरिम कोर्ट आफ इंडिया को दी ग सबसे अच्छा लगे, उस तरह अपनी जिन्दगी की रूप रेखा तयार करने के लिए सक्षम बनाते हैं, यानि कि कौन से केस में सुपरिम कोर्ट द्वारा यह धारना व्यक्त की गई, कि जो मूल अधिकार है, वो जैसा आप अपने जिन्दगी को जीना चाते हो, उस तर प्रवांगिन विकास में, होलिस्टिक डेवलोपमेंट में मदद करते हैं, उप्शन्स हैं, इंद्रा गांदी बनाम राज नारायन, गोलखनात बनाम स्टेट अफ पंजाब, बैंकों के राश्टिकरन का मामला, और या फिर अजहर बनाम मूंसिपल कॉर्पोरेशन का मामल तो इसका सही आंस्वर है, ऑप्शन सेकेंड, गोलखनात बनाम स्टेट अफ पंजाब, इसी केस में, ये केस 1967 का है, 1967 का है, और इसी मामले में सुप्रीम कोर्ट ने यह धारना व्यक्त की है, मूल अधिकारों को लिख, नेक्स देखें, मैं भारत के समविदान के प्रती, जिवहन करूंगा, समविदान और कानून की रक्षा करूंगा, यहाँ सपत ली जाती है, सपत का इंग्लिज में मतलब होता है ओत, तो वो कौन सा पदाधी कारी है, वो कौन सा ओफिशल है, इंडिया का कॉंस्टिट्यूशनल ओफिसर है, जो अपनी सपत में ये सारी सपत क बोलता है, यानि के समविदान के प्रती सचा विश्वास और सची निष्ठा, भारत की संप्रभूता और अखंडदा को बनाय रखना, अपने कर्तव्यों का निर्वाहन करना, और समविदान और कानून की रक्षा करना, ये सपत कौन लेता है, ऑप्शन्स हैं, भारत के रा निष्ठा का मुख्य नियादीज भी कहते हैं, चीफ जस्टिस ओफ सुप्रीम कोर्ट भी भारत के चीफ जस्टिस को ही कहा जाता है, नेक्स देखें, निमलिखित में से कौन से मामले उच्छन्याले और उच्तम नियाले की अधिकारिता में आते हैं, कौन सा ऐसा मामला है, कौन सा ऐसा case है, जो उच न्याले, यानि कि high courts और उचतम न्याले, यानि कि supreme court के jurisdiction में अधिकारिता छेतर में आते हैं, केंद्रेवं, राजियों के बीच विवाद, ये केवल और केवल, किसके बीच जाएगा, supreme court के पास जाएगा, इसमें उच न्याले के पास ये case नहीं जा स का प्रवर्तन, enforcement of fundamental rights, ये दोनों के पास जाता है, supreme court अनुचेद 32 के तहट, मूल अधिकारों को प्रवर्तित करता है, इनको enforce करता है, रिट जारी करके, और high court, अनुचेद 226 के तहट, पांच प्रकार की रिट जारी करके, मूल अधिकारों का प्रवर्तन करता है, तो इसमे हैं, दोनों के पास जा सकती, सम्विदान के उलंगन से संरक्षन, सम्विदान का संरक्षक किसे का आगया है, supreme court, तो दोनों कहां पर आएंगे, option C बिलकुल सही answer हो जाएगा, मूल अधिकारों का प्रवर्त, enforcement of fundamental rights, next देखें, निमलिखित में से कौन चौथी महीला जज हैं, जिनें, अप्रेल 2010 में भारत के उच्तम नियाले में नियुक्त किया गया, अप्रेल 2010 में, इंडिया की Supreme Court में कौन सी चौथी महीला जज नियुक्त हुई हैं, जश्टिस फातिमा बीबी, जश्टिस सुजाता मनोहर, जश्टिस ग्यान सुदा मिसरा, या फिर जश्टिस तो चौथी महीला जजज सुप्रीम कोर्ट में एपॉइंट होने वाली हैं, जश्टिस ग्यान सुदा मिसरा, जश्टिस ग्यान सुदा मिसरा का सुप्रीम कोर्ट में एपॉइंटमेंट अप्रेल 2010 में हुए, चौथी महीला जजज हैं सुप्रीम कोर्ट की, ध्यान रहे है इनोंने बहुत सारे लेंडमार्क जज्जमेंट्स दी हैं जिसमें सबसे फेमस जो इनका जज्जमेंट्स था वो वर्स 2014 का था बी सी सी आई और एन स्री निवासन जो चिन्ने सूपर किंग के मालिक है उनका जो मामला है उसमें जो डिसीजन आया है वो जश्टिस ग्यान सरह नहीं दिया है सुपरीम कोड की जज बनने से पहले यहां जारखंड हाई कोड की चीफ जश्टिस यानि के मुख्य नियाएदिस भी रहे चुकी थी जो जश्टिस फातिमा भी भी हैं फस्ट आप्सन यह फस्ट महीला जज़ हैं बारत की जो सुपरीम कोड में नुक्त ह होने वाली इनका जो सुप्रिंग कोर्ट में युक्ति हुए वो 1989-1990 में हुए 1999-1990 चौथी कौन सीधी जस्टिस ज्यान सुधा मिसरजी नेक्स्ट भारत के समविदान के संदर्ब में सामान्य वीदियो में अंतर्विष्ट प्रतिसेद अत्वा निर्बंद अत्वा उपबंद अनुचेद 142 के अधीन सामविदानिक सक्तियों पर प्रतिसेद अत्वा निर्बंदन की तरह कार्या नहीं कर सकता निमलिकित में से कौन सा एक इसका अर्थ हो सकता है पर फिर से देखें समविधान के संदर्व में सामान ये वीडियो में अंतरविष्ट प्रतिसेद यानि के किसी चीज को बैन करना, रोकना अत्वा निर्बंद, अत्वा उपबंद अनुचेद 142 के अधीन समविधानिक सक्तियों पर प्रतिसेद या निर्बंद की तरह कार्य नहीं कर सकते वो कौन सा एक इसका अर्थ हो सकता है बारत के निर्वाचन आयोग द्वारा अपने कर्तव्यों का निर्वहन करते समय लिए गए निर्वाचन को किसी भी नियाले में चुनोती नहीं दी जा सकती भारत का उच्तम नियाले अपनी सक्तियों के प्रयोग में संसद द्वारा निर्मित विदियों से बाद यह नहीं होता है देश में गंबीर वित्य संकट की स्तटी में भारत का राष्ट्रपती मंतरी मंडल के परा मर्ष के बिना वित्यापाद गोशित कर सकता है और या फिर कुछ मामलों में राज्य विदान मंडल संग विदान मंडल की सहमती के बिना विदे निर्मित नहीं कर सकता अनुछेद 142 इन में से किसकी बात करता है सही आंस्वर है option B option second भारत का उच्तम न्याले अपनी सक्तियों के प्रयोग में संसद द्वारा निर्मित विदियों से बात दिया नहीं होता है यह कहां पर लिखावा है अनुछेद 142 में लिखावा है चलिए next वाद एवं उस वाद में उच्तम न्याले की वियुस्ता के तुरूटी पून यूगम को यानि के गलत यूगम को पहचानना है चार केस दे रखें इंद्रासानी वाद विसाका वाद मेन का गांधी वाद या फिर बेला बैनर्जी वाद सामने options जो हैं वो नहीं आ प संबंदित है जो क्रीमी लेयर का कॉंसेप्ट है उससे जो अन्य पिछड़ा वर्गे जो OBC का क्रीमी लेयर है उससे संबंदित इंद्रासानी वाद है विसाका वाद यह 1997 का है उन्नीस सो सिंत्यानवे का यह बहुत important केस है और यह है कामकाजी महिलाओं का कार्ये स्थल पर यानि के sexual harassment of women at workplace इससे संबंदित केस कौन सा है विसाका केस और इसके बाद विसाका guidelines पर जारी की गई थी तो यह बहुत important है मेन का गांधी वाद मेन का गांधी केस है जो कहता है अनुछेद 14, 19 और 21 अप वर्जी नहीं है article 14, 19 और 21 जो तीनो मौलिक अधीकार है fundamental rights है वो अप वर्जी नहीं है अनुछेद 14 क्या कहता है कि कानुन की नजर में सभी लोग समान है कानुन सबको समान सुरक्षा प्रदान करेगा अनुछेद 19 आपको स्वतंतरता का अधीकार देता है right to freedom और अनुछेद 20 आपको right to life द नाम पश्चिम बंगाल सरकार जिसके तहित पश्चिम बंगाल सरकार ने एक order निकाल दिया था आदेश जारी कर दिया था जिसमें लोगों की अगर property ली जाती है तो उनको कोई पुरानी तारिक के हिसाब से उस property का compensation दिया जाएगा पैसा दिया जाएगा बट इन्हों ने स किया यह जीती और ultimately यह निर्ने आया कि आप किसी पुरानी तारिक पर जो उसकी rate है उसके हिसाब से पैसा नहीं दोगे जो उस समय जब सरकार उनकी property ले रही है जो rate चल रही है उसके according इनको पैसा दिया जाएगा तो सामने नहीं आ पाया था वैसे बुक में जब आप देख करना यहाँ पे officers दे रखें और यहाँ पे उनकी सपत के बारे में दे रखा है कौन किसकी सपत लेता है हमको क्या करना है सही match करना है तो राश्ट्रपती सर्वोच नियाले के judge संसत सदस्य और संग के मंतरी चार है और सामने इनकी सपत है तो देखें सबसे पहले भारत के र लियाइदीस यह किसकी सपत लेते हैं तो यह लेता है समविदान और विदी की मरियादा बनाए रखना यानि के बी के आगे आगे आ जाएगा फोर नेक्स्ट है शंसदस्य संसदस्य संस-सदस्य लेते हैं सपत कर्तव्ययों के निष्ठा पूर्वग निर्वहन की तो सी के आगे आजाएगा 2 और लास्ट संग के मंत्री जो मिनिस्टर से हैं वो किसके लेते हैं वो लेते हैं सूचना की गोपनियता सिक्रेसी इनके आगे आजाएगा 1 तो 3421 कौन सा ऑप्शन है ऑप्शन नमबर C है 3421 और यहीं इसका सही आंस्वर है नेक्श देखें बारत्य संविधान के निमलिखित अनुच्छेदों में से कौन से सर्वोच न्याले द्वारा संविधान का अनुलंगनिय मौलिक धाचा गोशित किये गए हैं बेसिक स्ट्रक्चर जिसे का जाता है वो कौन से दो आपके अनुच्छेद हैं या तीन चार मैसे कौन से हैं जिनको गोशित किया गया है अपसन्स देखें अनुच्छेद 32, 226, 227 और अनुच्छेद 245 तो देखें अनुच्छेद 32 है सुप्रिम कोर्ट की रिट जारी करने की सकती ठीक है पांच प्रकार की रिट जारी कर सकता है सुप्रिम कोर्ट मौलिक अधिकारों के प्रवर्तन के लिए तो ये तो अनुलंगनी मौलिक धांचे के तहत है अनुचेद 227 इसके तहत ये लिखा गया है कि जो किसी राज्य का उच न्याले होगा उस राज्य में से से जितने भी न्याले होंगे अधीनस न्याले उस सब उच न्याले के अधीन काम करेंगे तो ये भी मौलिक धांचा है, 245 अनुचेत मौलिक धांचे में नहीं आता है, तो option 1, 2 and 3 सही हो जाएंगे, जो कि option A में दे रखा है, तो A इसका बिलकुल सही answer होगा, चलिए, next, निमलिखित कतनों पर विचार कीजिए, और हमें कौन से सही है, right statements को चूज करना है, पहला है, न्यायमूर्ती, वी आर क्रश्न अयर, भारत के मुख्य न्यायमूर्ती थे या फिर मुख्य न्यायदीस थे, चीफ जस्टिस थे, गलत statement है, चीफ जस्टिस नहीं बने थे, सेकंड है, न्यायमूर्ती, वी आर क्रश्न अयर, भारतिय न्यायक व्यवस्था में लोख हित याचिका के प्रजनन में से एक माने जाते हैं, लोख हित याचिका यानि के Public Interest Litigation PIL, इसके प्रजनन में से एक माने जाते हैं, बिल्कुल माने जाते हैं, Justice P.N. भगवती और उनके साथ-साथ, म्यायमूर्ती, वी आर क्रश्न अयर, दोनों ने मिलके PIL को भारत में इस्थापित किया था, तो सेकंड सही है, तो केवल आंस्वर कौन सा होगा, केवल दो वाला Option, Option B है, केवल दो, और ये इसका सही आंस्वर है, Next देखें, भारत के उच्तम नियाले की स्वायतता की रक्सा है, तो क्या प्रावधान है, स्वायतता का मतलब होता है, Autonomy, यानि के वो किसी के अधीन नहीं है, इसके लिए क्या प्रावधान है, वो हमको दिये गयो, अप्सेंस में से चूज करना है, पहले देखें, उच्तम नियाले के नियाजिसों को केवल भारत के मुखे नियाजिस द्वारा हटाया जा सकता है, बिल्कुल गलत है, इनको संसद द्वारा हटाया जाता है, मुखे नियाजिस नहीं हटाते है, Next नियाजिसों का वेतन, भारत की संचित निदी पर आरूपित होता है, जिस पर विदा मंडल में यानि के संसद में चौथा बारत के उस्तम नियाले के अफसरों और करमचारियों के सभी न्यूक्तियां सरकार द्वारा भारत के मुख्य न्यायदीशों से विचार विमर्ज के पस्चात ही की जाती है यह गलत है ऐसा कुछ भी नहीं है तो केवल कौन से सही है इस्टेटमेंट फस्ट और थर्ड सही है ऐसा कौन सा ऑप्षन है ऑप्षन ए है तो यह इसका बिलकुल सही आंस्वर है ऑप्षन ए वन एंड थ्री नेक्स देखें निमलिखित कतनों पर विचार कीजिए और कौन से सही है हमें वापिस राइट इस्टेटमेंट को चूज करन की है मतलब यह है उच्तम नियाले को जो अधिकारिता दे रखी है उसको संसद बढ़ा नहीं सकती है गलत स्टेटमेंट ध्यान रखें समविदान के अनुछेद 138 में क्लियर कट लिखा हुआ है आर्टिकल 138 में कि संसद जो है वो सुप्रीम कोर्ट के अधिकारिता को छित स्टेटमेंट है यह जो है स्टेटमेंट दोनों ही रॉंग है तो ऑप्सेंस देखें केवल एक केवल दो एक और दो दोनों और ना ही एक ना ही दो सही स्टेटमेंट पुछा है एक भी नहीं है तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा नाइधर वन नौर टू नेक्स् आरंबिक छेत्रा अधिकार में आते हैं आरंबिक अधिकारिता में आते हैं आरंबिक का मतलब होता है औरिजनल एक्स्क्लूजिव जुरिस्डिक्शन देखें यानि कि सीधा आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हो किन मामलों को लेके वो कोशन है पहला भारत सरकार तथा एक या एक शेत्रा के बीच विवाद और अगला है दो या दो से अधिक राजियों के बीच का विवाद हो जाए तो वह भी कहां जाएगा सुप्रीम कोर्ट के पास ही जाएगा ये नहीं जाएगा सीधा तो ओप्षिन फर्ष्ट और आप्षिन पौर्ड इसमें सही है तो 1N4 कहां पर दे रखा है, option C में दे रखा है, वो इसका सही answer हो जाएगा चलिए next बारत के समवेदान के संदर में निमलिखित कतनों पर विचार कीजिए और कौन सा या कौन से कतन सही है, वो हमें चूज करने है पहला है किसी भी केंद्रे विदी को समवेदानिक रूप से औवैद गोशित करने की किसी भी उच नियाले को अधिकारिता नहीं होगी यानि कि अगर केंद्रे सरकार कोई कानून बना दे, संसत कोई कानून बना दे तो उसको असमविदानिक गोशित करने की सकती उच्छ नियाले के पास नहीं है गलत है उच्छ नियाले भी कर सकता है उच्छ नियाले भी कर सकता है तो दोनों ही गलत है, option D देखें, ना ही एक और ना ही दो, बिलकुल सही answer हो जागे Next देखें, निमलिकित कत्नों पर विचार कीजिए और हमें वापिस सही statement को choose करने बारत के संव headaches के 44 संसोदन द्वारा लाय गए एक अनुचित ने प्रद्यान मंतरी के निर्वा चन को नियायक पुनरवी लोकन से बाहर कर दिया और अगला है भारत के संवेदान के 99 संसोदन को भारत के उच्तम नियाले ने अभी खंडित कर दिया क्योंकि यह नियाय पालिका की स्वतंत्रता का अतिक्रमन करता था पहला statement गलत है और दूसर statement सही है देखें 99th amendment निन्यान वेव संसोदन क्या था इसमें बनाय गया था National Judicial Appointment Commission राश्ट्रिय नियाइक नियुक्ति आयोग जिसके तहट कुछ सदे से नियाय पालिका के थे और कुछ सदे से भारत सरकार के थे जो मिलके नियाय दिशों की नियुक्ति कर रहे थे भारत के सुप्रीम कोर्ट ने इसको पुरी तरीके से अववैद गोशित कर दिया Unconstitutional Declare कर दिया बोल दिया कि समविधान के मौलिक धांचे का उलंगन है Basic Structure का violation है क्योंकि आप म्याय पालिका की स्वतंत्रता पर क्या कर रहे हो अतिक्रमन कर रहे है तो पहला wrong है Second सही है हमें सही चूज करना है तो option भी हो जाएगा केवल 2 Next निमलिखित कतनों पर विचार कीजिए और हमें क्या करना है कौन से कतन सही है उन्हें चूज करना है तो देखें पहला नियायदीस जाच अदिनियम 1968 की अनुसर भारत के उच्टिम नियाले के किसी नियायदीस पर महाभियोग चलाने के प्रस्ताव को लोग सबा के अद्धिक्स दोरा आस्विकार नहीं किया जा सकता बिल्कूल आस्विकार किया जा सकता है ये स्टेटमेंट गलत है भारत का सम्विदान या परिबासित करता है और ब्योरा देता है कि क्या-क्या भारत के उच्टम नियाले के नियादीसों की अशक्षम्ता और सिद कदाचार को घटित करते हैं बिल्कुल गलत है भारत के उश्तम नियाले के जो नयाफ़ीत है उनको दो आधार पर हटाय जा सकता है पहला होता है अशक्षम्ता इनकैपेसिटी और दूसरा होता है सिद या प्रमानित कदाचार प्रूड मिस बिहेवियर धिया रखें, बट इनकी तहट, इनकी में क्या आता है, इनकी परीवासा में क्या है वो नहीं बताए गया है, तो इस्टेटमन गलत है, नेक्स्ट, भारत के उस्टम न्यादिसों के महा भ्योक के प्रक्रिया के ब्योरे, न्यादिस जहां चदिनें 1968 68 में दिये गए बिलकुल सही है और चोथा है यदि किसी नियादिस के महा भीयोग के प्रस्ताव को मतदान हितु लिया जाता है तो विदी द्वारा अपेक्सित है कि यह प्रस्ताव संसद के प्रतियक सदन द्वारा समर्थित हो और उस सदन की कुल सदस्य संख्या के बहुमत द्वारा तथा संसद के उस सदन के कुल उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों के कम से कम दो तिहाई सदस्यों द्वारा समर्थित हो बिलकुल सही है यह जो बहुमत है इसे विशेष बहुमत कहा जाता special majority और विशेष बहुमत को अगर मैं सरल बासा मैं समझाऊं तो जब यह डोनो क्राइटेरिया सही होत तरीके से मैट हो जाएंगे तो इसे յिषेश भभुवमत का या जाता है और इसी प्रकार से विषेश भभुमत से मियादिस को हटाया जा सकता है तो कौन-कौन से स्टेटमेंट सही है स्टेट्मेंट थर्ड और स्टेट्मेंट फूर्थ ऑप्शन सी इसका बिलकुल सही आंसर है तीन और चार नेक्स्ट नीचे कथन दिये गए हैं दो जिन मैंसे कथन और कारण हमको सही बताना है क्या है तो ऐसर जन देखें केंद्रिय कानूनों का सामवेदानिक वैदता के संबंद में भारत के सर्वोच न्याले की अनन्य अधिकारिता है अगर कोई केंद्रे कानून के समवेदानिक वैदता हो, तो वो अनन्य अधिकारिता है नहीं, वो इनकी अपिलेट अधिकारिता है, पहले हाई कोर्ट में जाता है, फिर सुप्रीम कोर्ट में जाता है, और सरवोच न्याले भारतिय समवेदान का सन रख सके हैं, बिल्कुल से अपना किसके द्वारा की जा सकता है। बारत में उत्तर पूर्वी काफी सारे राज्यों का कॉमन हाई कोट है आसाम के गुवाटी हाई कोट तो यह संसद एक कानून द्वारा कर सकता है। इलाबाद उचन्याले की स्थापना कब हुई थी। इलाबाद हाई कोट कब इस्टेबलिश हुआ था। 1865, 1866, 1867 या फिर 1916 तो इलाबाद हाई कोट की स्थापना हुई हैं 1866 ऑप्शन भी 1866 next सबसे पहले किस उचन्याले ने गोशना की थी कि बंद आसमवैदानिक है। बंद का मतलब क्या है जो हर्ताल वगरा की जाती जो स्ट्रैक्स वगरा होती हैं उनको आसमवैदानिक या फिर unconstitutional कौन से उच नियाले ने गोशित किया था options देखें आंदरपरदेश, मद्यपरदेश, कैरल या फिर उडिसा तो बंद को सबसे पहले और समवेदानिक गोशित किया है मद्यपरदेश हाई कोर्ट ने option B next देखें लक्षदीप का उच नियाले है भारत के किस राज़े में इस्थित है लक्षदीप जो कि हमारा एक केंदे सासित प्रदेश है union territory है और भारत का सबसे छोटा केंदे सासित प्रदेश है smallest union territory है इंडिया का सबसे छोटा उसका जो उच्छ नियाले है वो कौन से राजे में लगता है तमिल नाडू, कैरल, आंधर परदेश या फिर करना टक तो लक्ष दीप का हाई कोट कैरला में लगता है जो कैरला का हाई कोट है वो ही लक्ष दीप का भी हाई कोट Next देखें निमलिखित मैंसे भारत में एक उच्छ नियाले के बारे में क्या सही नहीं है हाई कोट के बारे में हमें गलत स्टेटमेंट को बताना है द्वित्य अपील उच्छ नियाले के अपीलिय चेतरदिकार में है उच नियाले के प्रतियक नियादिस की नियुक्ति राष्टुपति करता है उच नियाले के नियादिसों की नियुक्ति राज्येपाल करता है और या फिर उच नियाले लोक हितवाद से संबंदित आवेदन स्विकार कर सकता है लोक हितवाद का मतलब होता है PIL पब्लिक इंट्रेस्ट लिटिगेशन लोग हित याची का तो गरत इस्टेट्मेंट कौन सा है पहला तो बिल्कुल सही है अपीलिय छेतरदीकार में आएगा उच नियाले के प्रतियक न्यायद इसकी न्यूक्ति राष्ट्रपति करते हैं बिल्कुल सही है हाई कोड के जज हो चास शुपरिम कोड के जज हो नियूक्ति सब की राष्ट्रपति ही करेंगे तो इस स्टेट्मेंट सेकेंड से हो गया तो थर्ड अपना अब गलत हो गया विकोई यहाँ पर लिख रहा कहा है उनकी न्यूक्ति राजिय पाल करते हैं गलत है नियुक्ति कौन करते हैं? राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी. Next देखें, उच नियाले के मुख्य नियाएदिस की नियुक्ति किसके द्वारा की जाएगी? जो High Court का मुख्य नियादिस होता है, निके Chief Justice of High Court, इसका appointment, इसकी नियुक्ति किसके द्वारा की जाएगी, राष्ट्रपती, सर्वोच नियाले के मुख्य नियादिस द्वारा, संबंदित राजे के राजेपाल द्वारा, या फिर परदान मंत्री द्वारा, तो पिछले question में हमने देखा था, किसी भी उच नियाले में, जितने भी नियादिस होंगे, जितने भी जजेज होंगे, उनकी नियुक्ति, राष्ट्रपती द्वारा ही की जाएगी, तो मुख्य नियादिस की भी कौन करेंगे, भारत के राष्ट्रपती ही करेंगे, उच नियाले की बात question number 98 उच्छ न्याले के नियादी इस पद पर नियुक्त होने के लिए क्या अरहता हैं या फिर क्या योग्यता होनी चाहिए अगर किसी को high code का judge बनना है तो फिर उसके लिए क्या योग्यता क्या qualifications होनी चाहिए पहला भारत का नागरी को बिल्कुल होनी चाहिए उसने भारत शेतर में कोई न्याइक पद धारन किया हो बिल्कुल सही कोई ना कोई न्याइक पद आप judge बगेरा रहे हो तो बिल्कुल सही है वह किसी उच्छ न्याले का दो या दो से अधिक ऐसे नियालों में अधिवक्ता रहा हो अधिवक्ता का मतलब होता एड़ोकेट किसी भी उच नियाले में दो या दो से अधिक उच नियालों में अधिवक्ता के पत पर रहा हो एड़ोकेट रहा हो बिल्कुल सही है और चौता option उप्रोक्त सभी, तो तीनों कंडिशन सही हैं, तो सही आंसर हो जाएगा option फोर्थ, उप्रोक्त सभी, हाई कोड के जज के लिए सारी योग्यताएं हैं. तो फ्रेंड्स, ये था हमारे मनोहर पांडे बुक सिरीज के इंडियन पॉलिटी भारतिय राजवस्ता के चैप्टर नमबर टैन्थ न्याय पाली का, यानि के जुड़ी शरी के question number 61 से question number 90 with detailed solutions. दन्यवाद, थैंक्यू आप सभी का हमारे साथ जुड़े रहने के लिए.